भारती रेलवे ने अपने यात्रियों के लिए नई सुविदा शुरू की है जिसके जरीए अब यात्री QR कोड और UPI पेमेंट के माध्यम से ट्रेन टिकर्ड खरीद पाएंगे लेकिन ये सुविदा सिर्फ ऐसे स्टेशन पर होगी जहां आर्टोमेटिक टिकेट वेंडिंग मशीन यानी ATVM की सुविदा पहले से मौचूद हो ऐसी मशीन ATM की तरह होती है पहले इनके वो प्योग से यात्री केवल लोकल यार प्लेटफॉर्म टिकेट निकाल पाते थे लेकिन अब इनकी मदद से लंबी यात्रा के लिए टिकेट भी निकाले जा सकेंगे इसके लिए दक्षिन रेलवे कुछ सुधार कर रही है रेलवे के मताबिक अब ATVM की साहता से प्लेटफॉर्म टिकेट के साथ साथ यात्रा के लिए टिकेट भी उपलप्त कराया जाएगा टिकेट के लिए अब यात्रियों को इस QR कोड को स्कैन करना होगा और UPI के जरीए इसकी पेमेंट की जा सकेगी बढ़ती ऑनलाइन सर्विसर्स को देखते हुए रेलवे ने भी यात्रियों को ये सुधा दी है QR कोड आपको मशीन पर फ्लेश होता नजर आएगा जिसके बाद आपको इसे स्कैन करना होगा आप किसी भी UPI एप की मदद से ट्रेन टिकट का पैसा आच चुका सकते हैं दक्षिर रेलवे ने QR कोड से टिकट खरीदने की सुधा इसलिए शुरू की थी ताकि डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा दिया जा सके वीडियो डेस्क अमरुजाला डॉट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें